हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं भोली और स्वागत करती हूं आप सभी का आपके अपने चैनल cook with bholi में। और आज मैं आप सभी के लिए BALUSHAHI की रेसिपी लेकर आई हूं। तो इसे बनाना बहुत ही आसान है और आपको देखने से ही समझ में आ रहा होगा कि कितनी टेस्टी हमारी ये BALUSHAHI बन करके तैयार हुई है। और एकदम market के जैसे लग रही है ना देखने से ही। ऊपर से इसमें चाशनी की परत दिखाई दे रही है आपको और अंदर से उतनी ही Soft है, एकदम जूसी सी बनी है और खाने में भी ये बहुत ही टेस्टी बनी है। तो ये वीडियो देखने के बाद आपके भी जो BALUSHAHI हैं वो कभी नहीं बिगड़ेंगे। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने ढाई कप या तीन सौ ग्राम maida लिया हुआ है। एक चौथाई चम्मच इसमें हम namak डाल देंगे और आधा चम्मच इसमें मैंने backing पाउडर डाला है और अब इसमें मैंने तीन चम्मच dahi डाला है। तो ये dahi बहुत ज़्यादा खट्टी नहीं है। और अब इसमें एक चम्मच घी डाल देंगे। अब इसे हल्के हाथ से हम मिक्स कर लेंगे। तो dahi के साथ ही अभी मैंने इसे मिक्स किया है। तो अभी इसमें थोड़ा सा मोहन मुझे कम लग रहा है तो एक चम्मच घी और डाल दूँगी मैं इसमें। अब इसमें थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल करके हमें इसका Soft सा डो लगाना है। तो बिल्कुल हल्के हाथ से गूँथना है इसे, हमें बहुत ज़्यादा मसल करके इसे चिकना नहीं करना है। और ये देखिए थोड़ा थोड़ा सा पानी डाला है मैंने इसमें। तो जैसे हम रोटी का आटा लगाते हैं ना, उससे बस ज़रा सा टाइट है ये, बहुत ज़्यादा टाइट भी नहीं रखना है हमें इसे। अब इसे ऐसे ही ढक करके हम छोड़ देंगे और यहाँ पर हम चाशनी बना लेंगे। तो पाँच सौ ग्राम यहाँ पर मैंने चाशनी के लिए शक्कर लिया है और बस शक्कर इसमें डूब जाए उतना ही हम पानी डालेंगे इसमें। और यहीं पर मैंने दो इलायची छील करके डाला है, इससे इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। तो देखिए चाशनी में उबाल आ चुकी है। अब अगर आपको पतला चाशनी रखना है तो जैसे मैंने बनाया है ना, उसमें ऊपर से ऊपर में जो क्रिस्टल दिख रही है आपको, अगर आपको वैसा नहीं बनाना है BALUSHAHI तो आप, आप बस इसी स्टेज में गैस का फ्लेम बंद रख सक बंद कर सकते हैं। आपको अगर उस टाइप का बनाना है तो यहाँ पर हमें कोई भी तार की ज़रूरत नहीं है, बस एक उबाल आ जाए और गैस को आप बंद कर लीजिए। और अगर जैसे मैंने बनाया है ऊपर में क्रिस्टल दिख रही है लेयर उसमें चाशनी की, तो अगर आपको उस तरीके से बनाना है तो फिर यहाँ पर थोड़ी देर के लिए हमें और पकाना है चाशनी को। तो मैं तो थोड़ा सा हार्ड बना रही हूँ, जैसे market में मिलती है ना, तो बिल्कुल वैसा ही बना रही हूँ मैं आज। तो ये देखिए उसके लिए इतना एक तार की चाशनी चाहिए हमें। तो जब हम चम्मच से इस तरह से गिराएँगे तो जो लास्ट वाली ड्रॉप है एकदम धीरे से गिर रही है, उसमें एक तार भी बन रही है। देखिए ध्यान से आप, ये देखिए है ना। तो बस इसी स्टेज में गैस को बंद कर देंगे और इसे साइड में रख देंगे और इसे थोड़ी थोड़ी देर में चम्मच चलाते रहेंगे, नहीं तो इसके ऊपर की जो परत है वो एकदम हार्ड हो जाएगी। और चलिए अब हम BALUSHAHI बना लेते हैं। तो इसमें से हम छोटे-छोटे से पेड़े काटते जाएँगे, जितना बड़ा भी आपको BALUSHAHI बनाना है। और इस तरह हाथ से राउंड कर लेंगे और बीच में इस तरह उंगली से छेद कर देंगे।
तो आप चाहें तो आर पार भी कर सकते हैं इसे छेद, और नहीं तो फिर जैसे अंगूठा से हल्का सा बस दबा के भी छोड़ सकते हैं इसे। और बहुत ज़्यादा प्रेशर दे के इसे हमें रोल नहीं करना है। बिल्कुल हल्के हाथ से इसे हम राउंड करेंगे और बस इस तरह से छेद कर देंगे। एकदम ज़्यादा चिकना हमें नहीं करना है इसे, नहीं तो जो इसकी लेयर है वो ख़राब हो जाएगी। और ये देखिए, इसी तरह हम सारे जो BALUSHAHI हैं उसे ब, उसे बना करके तैयार कर लेंगे। तो चलिए अब इसे हम तल लेते हैं। तो फ्लेम अभी हाई है और तेल बहुत ज़्यादा गर्म नहीं है। ये देखिए, मेरे डालने से आपको समझ में आ रहा होगा कि तेल एकदम हल्का सा गर्म है। बस इसी स्टेज पे हम सारे BALUSHAHI डाल देंगे। और जैसे ही लगे कि आप अब तेल जो है वो ज़्यादा गर्म हो रहा है, बिल्कुल आप लो कर दीजिए फ्लेम को। और इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर इसे हमें पकाना है। और जैसे ही ये सिकती है अपने आप से ऊपर आने लगती है। देखिए, ये देखिए, तो जैसे ही ये ऊपर आने लगे उसके बाद हम इसे पलट लेंगे। और आप देख सकते हैं कितने अच्छे से BALUSHAHI फूल गई है। अब इसे अलट पलट कर हम अच्छे से सेक लेंगे गोल्डन ब्राउन होने तक। तो फ्लेम आपको यहाँ पर बिल्कुल भी हाई नहीं करना है, बिल्कुल लो टू मीडियम फ्लेम पर ही इसे हम पकाएंगे, तभी ये अच्छे से सिकते हैं अंदर तक। बहुत ही प्यारा सा कलर आया है इसमें। तो अब हम निकाल देंगे इसे। और चाशनी को बीच बीच में आप चलाते रहिए चम्मच, नहीं तो इसका जो ऊपर वाला लेयर है उसमें एकदम से चाशनी जो है वो जमने लगती है। तो मेरी चाशनी ना थोड़ी ज़्यादा ही गाढ़ी हो गई थी, तो मैंने यहाँ पर थोड़ा सा आधा कप जितना पानी और डाला था और इसमें फिर से एक उबाल ले लिया था मैंने। तो अगर आपको भी लगे कि चाशनी बहुत ज़्यादा गाढ़ी हो चुकी है रखे रखे, तो आप भी बिल्कुल बिना डरे यहाँ आधा कप जितना पानी डाल सकते हैं इसमें और एक उबाल ले लीजिए आप भी। तो चाशनी पतली नहीं होगी, आपको डरना बिल्कुल भी नहीं है यहाँ पर। और एक बड़ा बर्तन लीजिए चाशनी बनाने के लिए हमेशा, और इस तरह से चाशनी कलछी से इसके ऊपर में डालते जाइए आप। और ये देखिए सारे जो BALUSHAHI है वो अच्छे से डूब चुके हैं चाशनी में। और 10 मिनट के बाद इसे हम निकाल देंगे इसमें से। तो ये देखिए ठंडी होने के बाद इसके ऊपर का जो लेयर है कितना अच्छा आया है, है ना। जो चाशनी की लेयर है वो इसमें दिख रही है और अंदर से एकदम Soft बनी है और खाने में बहुत ही टेस्टी है। तो I hope आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा।